सिलिगुडी से लापता हुई नाबालिक को भक्तिनगर थाना की पुलीस ने उत्तर प्रदेश से सही सलामत किया बरामत वही पुलीस ने नाबालिक के अपरहन के आरोप में युवक को किया गिरफतार गिरफतार युवक का नाम 19 वर्षिय विवेग बसफोर है मिली जानकारी के अनुसार गत एक फरवरी को भक्तिनगर थाना अंतर गत दश्रत पल्ली इलाके से 17 वर्षिय नाबालिका अचानक लापता हो गई थी जिसके बाद नाबालिक के परिजनों ने दो फरवरी को भक्तिनगर थाने में गुमशुद्गी के लिखित शिकायत दर्श करवाई शिकायत के आधार पर मामले की जाँच करने पर पुलीस को पता चला की नाबालिक का उसके पडोसी यूवक विवेक ने अफरन किया है बाद में पुलीस को मोबाईल टावर लोकेशन से पता चला की विवेक ने नाबालिक को उत्तर प्रदेश ले गया इसके बाद भक्तिनगर थाने के SI के नित्यत्व में एक टीम नाबालिक को बरामत करने उत्तर प्रदेश रवाना हो गई जिसके बाद उत्तर प्रदेश के हापपुर जिला से नाबालिगा को बरामत कर लिया गया वही अपरन के आरोप में विविक को भी गिरफतार किया गया जिसके बाद बीती राद दोनों को लेकर सिलिगुडी पहुंची पुलीस ने आज आरोपी को जलपाई गुडी अदालत में पेश किया है पचास हजार लोगों को अपनी मंजल से है जोड़ा नई उत्साह के साथ आये है फिर से थामने आपका हाथ स्वीशान्ती होंटा स्वीशान्ती है स्वीशान्ती है स्वीशान्ती है स्वीशान्ती है स्वीशान्ती है स्वीशान्ती है झाल झाल